Hello students, how are you all? I hope you all are fine. Today we are going to start our fifth standard grammar subject. Fifth standard का ग्रामर सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे फिफ्थ स्टैंडर्ड का फिफ्थ चैप्टर ठीक है? Proper Pronouns क्या? प्रॉपर नाउन्स आज हम प्रॉपर नाउन्स के बारे में पढ़ेंगे। A word which is used in place of a noun is called a proper noun noun के जगह पे जो यूज़ करते हैं उसे क्या कहते हैं? Proper noun noun word use होता है, उसकी जगह पे अगर हम कोई दूसरा वर्ड यूज़ करते हैं तो उसे क्या कहते हैं बच्चों? प्रॉपर नाउन जैसे कि एक एग्जांपल ले लो। Tinu live in my colony Tinu is my friend तो टीनू क्या हुआ? ये प्रॉपर नाउन है ना प्रॉपर नाउन तो इसके जगह पे देखो अभी अभी मैं इसमें दूसरा वर्ड यूज़ कर रही हूँ और इसको मैं प्रॉपर नाउन सेंटेंस बनाती हूँ। Tinu lives in my colony he is my best friend तो ये क्या है? वो उसका बेस्ट फ्रेंड है। तो क्या ये ये जो ही है वो किसके प्लेस पे यूज़ हुआ है? नाउन के प्लेस पे। तो ये क्या हुआ? प्रॉपर नाउन वेरी गुड चलो तो हम आगे पढ़ेंगे। There are different types of nouns proper nouns यहाँ पे बहुत अलग अलग टाइप के प्रॉपर नाउन है। तो चलो कौन से कौन से है? Personal demonstratives interrogative reflection possessive relative emphasis बहुत सारे ये सब क्या है अपने एग्जाम्पल्स है किसके? ना प्रॉपर नाउन्स के। ठीक है बच्चों, अभी इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। Person personal noun personal noun क्या होता है? तो personal personal noun stand for three person ये क्या होता है? तीन पर्सन के लिए होता है। किसके लिए? Three person the first person is related to the person who is speaking ये क्या होता है? फ़र्स्ट पर्सन कौन होता है जो बोल रहा होता है? जैसे आई वी और वी अवर और बहुत सारे वर्ड्स आते हैं। और सेकंड पर्सन में क्या होता है? Related to the person spoken to ये सेकंड पर्सन में क्या होता है? जिससे बात की गई हो। जैसे कि अभी फ़र्स्ट पर्सन मैं हुई, जैसे मैं बोल रही हूँ, और सेकंड पर्सन क्या हुए? आप लोग जो सुन रहे हो, जिसके लिए बोल रही हूँ, है ना? तो इसमें क्या होगा? You your और थर्ड पर्सन क्या होगा? तो third person is related to the person or thing spoken about ये किसी चीज़ के बारे में बोल रहे हैं, जैसे कि हम वो किस, अभी दो जन के बीच में किसी तीसरे जन की बात करें अरे तुम्हें पता है वो ऐसे कर रही थी मतलब तीसरा आ गया ना तो ही और शी ऐसे सब वर्ड यूज़ होंगे। ही she it दे और बहुत सारे। चलो अभी देखो सिंगुलर प्लूरल में क्या होगा। तो देखो फ़र्स्ट पर्सन के लिए सिंगुलर में आई मी होगा और प्लूरल के लिए वी अस और सेकंड के लिए you your और इसमें भी you your. ये भी याद रखना, ये सिंगुलर के लिए है और ये प्लूरल। और थर्ड पर्सन के लिए he, him, his, she, her, it और प्लूरल के लिए दे दैम। ये आप एक बार वापस देख लेना, ठीक है बच्चों? वेरी गुड अभी देखो डेमोस्ट्रेटिव डेमोस्ट्रेटिव प्रॉपर नाउन क्या होता है? तो demonstrative proper noun those which point out the object और ऑब्जेक्ट्स इसमें क्या होता है, किसी चीज़ को बताते, जैसे कोई चीज़ के बारे में that this करके, ठीक है? विच दे आर रिफर्स देखो दिस इज़ अ मैंगो ये मैंगो है। दैट इज़ द ट्री वो क्या है? ट्री है। दिस आर देखो ये क्या होता है? अभी कोई चीज़ एक ही हो, ठीक है? एक हो, ठीक है? ये मैंगो एक है, लेकिन वो पास में हो तो क्या बोलेंगे? दिस और एक से ज़्यादा हो और पास में तो ये दिस ठीक है? ये सब पास में के लिए है और ये दूर, लेकिन इसमें डिफरेंट क्या है? ये सिंगुलर फॉर्म में है और ये प्लूरल फॉर्म में है। सिंगुलर मतलब एक चीज़, प्लूरल मतलब दो चीज़, अगर है ना? लेकिन ये क्या दूर के लिए है? ये दैट और दोस हम दूर के लिए यूज़ करते हैं, दिस और दिस पास के लिए, ठीक है? ये नियर, ये वाला नियर के लिए, ये दूर के लिए, लेकिन ये सिंगुलर और ये प्लूरल के लिए, ठीक है? वेरी गुड, एक और एक से ज़्यादा। अभी देखो this and it plural, there are use to point out object that are near. This और दिस ये किसके लिए यूज़ करते हैं? वो चीज़ बताने के लिए जो चीज़ हमारे पास में हो। जैसे मैंने इसमें एक्सप्लेन किया, ये मैंगो पास में है लेकिन एक ही है, एक ही होगा तो T H I S use करेगी। एक ही होगा तो क्या यूज़ करोगे बच्चों? टी एच आई एस. और एक से ज़्यादा हुआ तो क्या यूज़ करोगे? T H E S E, है ना? क्या यूज़ करोगे? एक से ज़्यादा हो और पास में हो तो टी एच ई एस ई, ठीक है। और सोचो अभी कोई भी चीज़ दैट और दोज का भी यूज़ करोगे, जो भी कोई भी चीज़ आपसे दूर हो, जैसे कि वो झाड़ बहुत दूर है, दूर जग डिस्टेंस पे है, तो क्या एक ही है लेकिन हाँ, तो वो दैट. और ट्रीज एक से ज़्यादा हो तो क्या यूज़ करोगे? दोज. तो ये डिफरेंस समझ में आया आपको? ठीक है। अभी देखो डेमोक्रेटिव के हम कुछ एग्जाम्पल देखें। डेमोक्रेटिव प्रॉपर नाउन है और डेमोक्रेटिव एडजेक्टिव्स है। दिस इज़ माई डेस्क मतलब ये मेरा डेस्क है, ये एक ही है, सिंगुलर है इसलिए और पास में है, है ना। दिस डेस्क इज़ माइन, ये क्या है? मेरा है। लेकिन ये क्या, देखो ये प्रॉपर नाउन के लिए यूज़ हुआ है और ये एडजेक्टिव्स के लिए यूज़ हुआ है। दैट इज़ योर हाउस, क्या बोल रहे हैं? वो दूर वाला घर वो आपका है, है ना। और that those are your pens, एक से ज़्यादा पेन है इसलिए दोज यूज़ किया है, ठीक है। ये देखो इसमें क्या प्रॉपर नाउन और एडजेक्टिव्स के लिए क्या क्या वर्ड्स होते हैं वो देखेंगे, ठीक है। अभी देखो interrogative proper noun, interrogative proper noun क्या होता है? An interrogative proper noun is use to ask a question. Interrogative में आप क्या करते हो? क्वेश्चन पूछते हो, क्या, क्यों, कैसे, किस तरह से, कब, कहाँ, है ना। तो interrogative proper noun is use to ask a question, ये क्वेश्चन पूछने के लिए होता है। जैसे what is that, who is there, who is this, whose is that book, Which is your pen ऐसे सब क्वेश्चन पूछने किसका है, किसकी बुक है, किसमें से कौन सी पेन आपकी है, सब पूछते हैं ना, वो आता है। इंट्रोगेटिव में मोस्टली क्या आता है? क्वेश्चन टाइप का, ठीक है बच्चों? वेरी गुड अभी रिफ्लेक्टिव प्रॉपर नाउन देखेंगे। क्या देखेंगे? रिफ्लेक्टिव प्रॉपर नाउन उसमें क्या होता है रिफ्लेक्टिव प्रॉपर नाउन चलो reflective proper noun reflective proper noun क्या होता है? द प्रॉपर नाउन जैसे कि my self your self himself ये सब वर्ड्स आते हैं। Which are objects of a verb but refers to the same person as the subject of the verb are called reflective proper noun. इसमें क्या होता है, वो सेम इंसान जिसके बारे में बोला जा रहा होता है, जिस चीज़ के बारे में बोला जा रहा होता है, वो खुद होता है उसे, ठीक है? जैसे कि I wash myself as I get up in the morning जैसे वो खुद उठता है, खुद को धोता है ना तो my self है। You express yourself very nicely आप अपने आप को अच्छे से एक्सप्रेस कर रही हो। मतलब ये इसमें कैसे मोस्टली वर्ड आएँगे? My self your self himself क्यों ये खुद से रिफर करता है, ठीक है? किसी भी ऑब्जेक्ट या फिर वर्ब को object of a verb but refers to the same person same as the subject subject से सेम होता है, ठीक है बच्चों? चलो एम्फेसिंग बढ़ेंगे। ये क्या होता है? The proper noun जैसे कि my self है your self है हिमसेल्फ है, ये सब वर्ड्स होते हैं जो which are used with a prop noun और प्रॉपर नाउन ये ऐसे वर्ड्स होते हैं जो नाउन या फिर प्रॉपर नाउन के साथ यूज़ होते हैं, उसे कहते हैं जैसे my self I myself lift बोलते हैं ना, ये बॉक्स मैंने खुद से उठाया तो I myself lift the heavy box alone है ना? The principal himself paid me for coming first ठीक है? ये सब। और चलो अभी आगे देखेंगे हम। चलो how to differentiate between the अभी देखो, आप ये दोनों में कंफ्यूज हो गए होगे कि इसमें भी my self your self himself है और इसमें भी है तो इसमें कंफ्यूज हो गए होगे। तो इसको डिफ्रेंशिएशन कैसे कर सकते हैं? इसमें अलग अलग चीज़ें कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं? तो देखो एग्जाम्पल दिया है। चलो आई वॉश my self तो आस्क अबाउट द वर्ब इसमें वर्ब क्या है? तो इसमें वर्ब क्या है? वॉश है है ना? इसने खुद को अब धोया तो और किसको पूछ रहा है? हुम do I wash तो ऐसा पूछेंगे किसको पूछ रहा है? तो वो बता रहा है ना आई वॉश my self तो ये खुद के लिए यूज़ किया है। तो myself is an object myself क्या हुआ? ऑब्जेक्ट हुआ, जो किसके लिए? Myself also stand for the subject ये किसके लिए स्टैंड होता है? आई के लिए। और आई किसके लिए रिफर होता है? जिसके बारे में बात कर रही हो, है ना? तो ये आपको समझ में आया? ये डिफरेंस और देखो, ये किसका हो गया?
रिफ्लेक्टिव का हो गया, ठीक है? ये फ़र्स्ट वाला किसके लिए हो गया? आई वॉश माई सेल्फ का। देखो आई क्या है? उस जिसके बारे में बात कर रहे हो, उसने बोला ना कि मैंने खुद से हाथ, खुद से वॉश किया खुद को, ठीक है? तो क्या हो गया? आई खुद के लिए हो गया। माई सेल्फ किसको सपोर्ट कर रहा है? देखो आई वॉश वर्ब हो गया, आई सब्जेक्ट हो गया, और माई सेल्फ भी क्या हो गया? माई सेल्फ किसके लिए स्टैंड होता है? आई के लिए स्टैंड होता है। तो ये किसका एग्जाम्पल हुआ? रिफ्लेक्टिव प्रॉपर नाउन का एग्जाम्पल हुआ। अभी देखो सेकेंड वाला एग्जाम्पल लेंगे, my I myself lift the heavy box, है ना? तो अभी देखो who had who did I lift, whom did I lift, क्या आपने उठाया पूछेंगे तो आई लिफ्ट द बॉक्स, क्या बोलोगे? I lift the box. I did not lift myself, I did not lift myself का देखो तो इसमें myself is not the object, इसमें माई सेल्फ ऑब्जेक्ट नहीं है। आई is use किसके लिए है? एम्फेसाइज के लिए। तो ये कौन सा वर्ड हुआ? एम्फेसाइजिंग प्रॉपर नाउन हुआ, ठीक है बच्चों, वेरी गुड। अभी देखो पॉजिटिव नाउन देखेंगे, क्या देखेंगे? Possessive noun, a noun that show possessive, ये नाउन होता है जो पॉजिटिव बताता है and take the place of a noun, ये नाउन के जगह पे होता है, इज कॉल्ड पॉजिटिव नाउन। जैसे कि पॉजिटिव एडजेक्टिव है, ये एग्जाम्पल्स है, पॉजिटिव प्रॉपर नाउन है। जैसे दिस हाउस इज माइन, ये घर मेरा है, तो द हाउस इज योर, पूछते ना ये तुम्हारा घर है। दिस इज माई हाउस, तो ये पूछते ना house, the house is mine, बोलते हैं ना ये मेरा घर है। हम्म दिस इज योर पेन, ये तुम्हारा पेन है। दिस इज योर पेन, पूछते हैं ना। हम्म तो देखो पहला क्या है? द हाउस इज माइन, बोलते हैं ना ये मेरा घर है। फिर इसमें पॉजिटिव प्रॉपर नाउन में क्या आएगा? द हाउस इज योर. ये एग्जाम्पल से ही एक बार आपको देखना है, ठीक है। अभी चलो एक बार हम चार्ट पे देखेंगे। तो chart of possessive nouns and adjective, ये पॉजिटिव नाउन और एडजेक्टिव का चार्ट है। ये सिंगुलर वर्ड के लिए यूज हो रहा है और ये प्यूलर, ये ये जो कॉलम है ये सिंगुलर और ये प्यूलर वाला। देखो अभी फर्स्ट के लिए, फर्स्ट तो फर्स्ट के लिए सिंगुलर क्या होगा? माई, माइन, और प्यूलर अवर, अवर्स। सेकेंड के लिए योर, योर्स, इसमें सिंगुलर है हाँ, और ये प्यूलर के लिए योर, योर्स सेम होगा। और थर्ड, तीसरे इंसान के लिए his, her, his, hers, hers, इसमें एस लगेगा, देर, देयर्स एस लगेगा, ठीक है। आपको समझ आया? अब आगे देखेंगे। चलो अभी reflective nouns, reflective proper noun देखेंगे। क्या देखेंगे बच्चों? Reflective proper noun. Proper noun that refers or related to some nouns that do go before and join two sentence are called relative proper noun. Relative proper noun क्या होता है? जो दो सेंटेंस को जॉइन करता है, जैसे कि हु हो गया, हुम हो गया, हुज हो गया, विच, दैट एंड व्हाट. ठीक है, तो चलो एक example. I know the boy dash he goes got the first prize. तो क्या बोलोगे? मेरे को पता है वो लड़का जिसको फर्स्ट प्राइज मिला है। तो इसमें क्या यूज़ करोगे? I know the boy who ये कट कर दोगे, he got the first prize. कि क्या बोलोगे कि मुझे वो लड़का पता है कि कौन किसको फर्स्ट प्राइज मिला। इस तरह से आप सेंटेंस बनाओगे। देखो इधर एग्जाम्पल्स दिए हैं, है ना। ये है आपका क्वेश्चन यहाँ पे और ये आपका आंसर। तो देखो मैंने जैसे बताया, I know the boy who got the first prize, मैं वो लड़के को जानती हूँ जिसे फर्स्ट प्राइज मिला है। चलो अभी एक और एग्जाम्पल देखेंगे। You may you mean something I don't know it. तो इसका क्या बनेगा? I don't know what you mean, आपने क्या बोला वो मुझे नहीं पता। ठीक है, अभी चलो एक और एक देखते। दिस इज द हाउस, ये क्या? This is the house my father build it. तो इसका आंसर क्या आएगा? This is the house that, इसमें क्या लगाओगे? दैट माय फादर बिल्ड. तो ये सेंटेंस को क्या करता है बच्चों? ज्वाइन करता है। ठीक है, ये कौन सा था? रिलेटिव प्रॉपर नाउन। अभी हम आगे देखेंगे। चलो अभी ये क्या है हमारा प्रैक्टिस टेस्ट वन है। ठीक है, प्रैक्टिस टेस्ट वन में क्या करना है? आपको सर्कल करना है ना प्रॉपर नाउन्स को और उसका टाइप लिखना है। क्या लिखना है? टाइप। तो देखो, bring me the book that is on the table. तो क्या बोल रहा है ये? वो बुक रखी है वो लेके आओ। तो दैट क्या होगा? दैट को आप सर्कल दोगे और ये क्या होगा? रिलेटिव नाउन होगा। और देखो इसमें क्या होगा? हु, हु क्या होगा? Relative noun. She, she किसके लिए? पर्सन के लिए यूज होता है तो पर्सनल नाउन। अवर सेल्फ तो एम्फेसिंग नाउन और देम सेल्फ रिफ्लेक्टिव। ठीक है, होप आपको समझ आ रहा हो। अभी देखो आगे, आई, आई किसके लिए यूज होंगे? पर्सन के लिए। This demonstrative proper, demonstrative proper noun, T H I S है। ठीक है, और ये वाला दिस तो ये डेमोक्रेटिव एडजेक्टिव। ठीक है, हुम, हुम किसके लिए? तो क्वेश्चन पूछ रहे हैं ना, तो इंट्रोगेटिव आया। ठीक है, he, he relative, you person, I person, है ना, शी ये भी पर्सन, विच यानी सवाल पूछ रहे तो क्या आएगा? इंट्रोगेटिव आएगा। व्हाट, what भी क्वेश्चन पूछ रहे हो वो भी इंट्रोगेटिव में आएगा। अभी देखो सेकेंड में क्या करना है? Complete the following sentence using, इसमें आपको रिफ्लेक्टिव्स रिफ्लेक्सिव और पर्सनल नाउन को यूज़ करना है, ठीक है? तो देखो आप क्या करोगे इसमें? हाँ तो हम लोग इसमें क्या रिफ्लेक्टिव और पर्सनल नाउन को proper personal proper noun use करेंगे। This is my this is my work I will do it myself ये क्या? ये मेरा वर्क है, ये मैं खुद से करूँगा। This dog hurt ये कुत्ते ने खुद को हिमसेल्फ विद अ कार खुद को कार से चोट लगा दी, है ना? We will complete our work our self ये क्या बोल रहे हैं? हम अपना काम खुद से करेंगे, है ना? They admitted their guilt वो लोग अपना गुनाह खुद से कबूल किया। The guest settle himself on the chair वो मेहमान आए थे, वो अपने आप बैठ गए। तो इसमें कौन से कौन से वर्ड्स यूज़ करने हैं? रिफ्लेक्सिव और पर्सनल वाले। ठीक है बच्चों तो ये आपको समझ में आया। अभी देखो, आगे। होप ये आपको समझ में आया होगा ये वो एक्सरसाइज किस तरह से करनी है। इसमें आपको रिफ्लेक्टिव वर्ड्स जो आपने पहले पढ़ा, वो रिफ्लेक्टिव वर्ड्स का मतलब क्या होता है वो भी हमने देखा। इसमें क्या होता है माई सेल्फ हो, जो भी वर्ब्स को सपोर्ट करता हो, है ना, वो सब वर्ड्स थे, है ना बच्चों। वेरी गुड फिर अभी देखो ये क्या है, join the sentence using the relative proper noun. इसमें क्या करना है, सेंटेंस को ज्वाइन करना है, लेकिन किससे, रिलेटिव प्रॉपर नाउन से, जैसे कि who word से, ठीक है। And opticals in a person, he sell spectacles. देखो ये क्या बेचता है, स्पेक्टिकल्स। तो ही के जगह पे आप क्या यूज़ करोगे, हु. ये ऐसा इंसान है जो स्पेक्टिकल्स बेचते हैं, ठीक है, क्या बेचते हैं, स्पेक्टिकल्स। अभी देखो a dentist is a person, dentist एक पर्सन है, he attend to the teeth. ये क्या करता है, टीथ लगा के देता है, तो ही के जगह पे आप क्या यूज़ करोगे, हु. ठीक है बच्चों, इसी तरह ये भी देखो, एक और देख लेते हैं। अभी देखो, a journalist is a person, journalist क्या है, एक पर्सन है। ही राइट फॉर न्यूज़पेपर, वो किस लिए लिखता है, न्यूज़पेपर। तो ही के जगह पे क्या लगाओगे, हु. ठीक है बच्चों, ये सेंटेंस पूरा अच्छे से लिखोगे। फिर देखो, filling the blanks with suitable interrogative proper noun. इसमें आपको suitable interrogative proper noun use करना है। इंट्रोगेटिव वर्ड्स आपने देखा था क्वेश्चन मार्क वाले, तो चलो इसमें देखो आप क्वेश्चन पूछोगे, dash of them wants to see me, तो उसमें पूछोगे ना किसको, तो हु, है ना। डैश सेट दिस वर्ड, ये वर्ड किसने बोला, तो हु, है ना। डैश डू यू वांट, आपको क्या चाहिए, तो व्हाट बोलोगे। Dash is better Dash is better horse और रिक्शा, ऐसा पूछते हैं ना, तो आप क्या बोलोगे इसमें से कौन सा? तो which. Dash books are you looking for, इसमें से कौन सी बुक आप देख रहे हो? तो विच। ये सब एक्सरसाइज आप खुद से करोगे क्योंकि आपको खुद से समझ में इतना तो आ गया कि इंट्रोगेटिव क्या होता है, तो इसमें आपको क्वेश्चन पूछना होता है, है ना बच्चों। जैसे कि dash did he come here for why, पूछते ना कि क्यों आई है यहाँ पे, किस चीज़ के लिए आई है। चलो अभी इसमें क्या करना है, आपको सेंटेंस यूज़ करना है, ये जो वर्ड्स दिए हैं उसको यूज़ करके सेंटेंस यूज़ करना है। तो पहले हम आई का करेंगे। I am a student of class fifth, मैं क्या क्लास फिफ्थ का स्टूडेंट हूँ। फिर मी, मी का क्या, the teacher like me very much, teacher मुझे बहुत पसंद करती है, है ना। अच्छा पढ़ोगे तो सब टीचर आपको पसंद करेगी। चलो अब माई, माई क्या होगा, my aim is to top the class, मेरा एम क्या, मकसद क्या है, क्लास में फर्स्ट आना। फिर mine, the result is out, mine is the best, बोलते हैं ना रिजल्ट आ गया और मेरा रिजल्ट सबसे बेस्ट है। वेरी गुड। अभी चलो उसी तरह ये वाला, इसमें पहले दे का यूज़ करते हैं। They are going to Mumbai, वो कहाँ जा रहे हैं, Mumbai. This was a very interesting experience for to them, ये बहुत एक्सपीरियंस था, इंटरेस्टिंग एक्सपीरियंस था उनके लिए। Their car was cracked, है ना, कार के बारे में बताया है। फिर picture, this picture are three, है ना, देयर्स बोलते हैं ना ये पिक्चर उनकी है। आपको ये समझ आई एक्सरसाइज, वेरी गुड। फिर अभी देखो एक और है ऐसे, इसमें क्या करना है, ही, शी और हर यूज़ करना है। देखो इसमें आप क्या कर, यूज़ करोगे, शी, हर, हर, हर्स, ठीक है, ये यूज़ करके आप सेंटेंस बनाओगे। इसमें जैसे कि we, us, our, ours use करके सेंटेंस बनाओगे। We are playing cricket, you did not tell us, ये सब यूज़ करके क्या करोगे, एक सेंटेंस में फ्रेम करोगे। चलो अभी एक बार ये देख लेते हैं, इसमें क्या करोगे, आपको ये टेबल फिल करना है प्रॉपर नाउन से, ठीक है, सिंगुलर के लिए, प्लूरल के लिए। तो सब्जेक्ट के लिए क्या आएगा, आई या फिर मी। ऑब्जेक्ट के लिए मी, अस। पॉजिटिव एडजेक्टिव के लिए my, our. Possessive proper noun के लिए माइन, अवर्स, ठीक है बच्चों। तो इसी तरह से आपको ये भी करना है, ये वाला आप खुद से ट्राई करोगे। आपको ये सब कहाँ मिलेगा, यहाँ पे आपको सबके एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे, है ना बच्चों। ये सब आप डेफिनेशन एक और बार रिफ़र करोगे तो आपको और अच्छे से समझ आएगा। ये आपको वन टाइम पढ़ना है अच्छे से ध्यान से, ठीक है बच्चों। होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thank you for watching and listening the video.